नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Bhupendra Singh Yadav, gastroenterologist and liver specialist, Positron Hospital Rohtak में कार्यरत हूं। आज हम endoscopy के बारे में बात करेंगे। Endoscopy टॉपिक चूज करने का मेन कारण है, बहुत से पेशेंट्स ओ पी डी में आते हैं, उनके बहुत से क्वेश्चंस होते हैं, सर endoscopy क्या होती है, क्या endoscopy सर मेरे को अभी करनी चाहिए, क्या सर मैं endoscopy बाद में कर सकता हूँ। कुछ पेशेंट्स डायरेक्टली endoscopy ही करवाने आते हैं। तो इन सब का क्वेश्चंस का आंसर आज हम देने का कोशिश करेंगे। सो endoscopy बेसिकली एक रूटीन प्रोसीजर है और सिंपल प्रोसीजर है जो कि गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट द्वारा किया जाता है। इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, एक फ्लेक्सिबल ट्यूब होती है जिसके सामने कैमरा लगा रहता है और वो मुंह के रास्ते ओरल कैविटी, खाने की नलकी और पेट और कुछ हिस्सा छोटी आंत से का हम देख सकते हैं। और endoscopy में डायरेक्ट विजन रहता है, मतलब जो डॉक्टर रहता है उसके सामने चीजें देख सकते हैं, तो जिसके कारण हम रोग को पकड़ भी सकते हैं और रोग का निदान भी कर सकते हैं। जैसे बेसिकली मान लो किसी पेशेंट को खून की उल्टी होती है तो हम उसमें देख सकते हैं कि कारण क्या है और उसी टाइम हम उस पेशेंट्स की खून की जो कारण है उसको रोक सकते हैं। सो बेसिकली endoscopy देखने के लिए और ट्रीटमेंट के लिए, दोनों के लिए ही एक प्रोसीजर है जो कि रूटीनली हम करते हैं। अब बहुत से पेशेंट्स पूछते हैं क्या सर ये एक सेफ प्रोसीजर है? Yes, it's almost safe procedure if it is done by specialist doctor, gastroenterologist. जब हम इस जब हम केवल देखने के लिए endoscopy करते हैं तो ये ऑलमोस्ट सेफ प्रोसीजर रहता है। जब हम इंटरवेंशन करते हैं, जैसे कि कुछ पेशेंट को ट्रीटमेंट करना होता है, तब उसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस का डर रहता है। अदरवाइज रूटीनली ये ऑलमोस्ट एक सेफ प्रोसीजर है। अब हम बात करते हैं कि endoscopy, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिस्कशन का, कि किन किन पेशेंट्स में करनी चाहिए। तो इंडिकेशन से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा कि एक कॉमन टर्म होती है, बहुत से पेशेंट आते हैं जिनको हम बोलते हैं कि मेरे को सर पेट भारी लग रहा है, खाना नहीं पचता सर, डकार आना, उल्टी आना, उल्टी का मन रहना, इन सब चीजों को हम एक कॉमन टर्म देते हैं मेडिकल भाषा में, जिसको बोलते हैं डिस्पेप्सिया। अब ऐसे पेशेंट आप देखोगे ओ पी डी के अंदर ऑलमोस्ट ज्यादातर पेशेंटों की यही दिक्कत रहती है कि पेशेंट्स को डिस्पेप्सिया रहता है। तो क्या सभी डिस्पेप्सिया पेशेंट्स को endoscopy करनी चाहिए? नहीं, बिल्कुल गलत है। यदि फर्स्ट टाइम पेशेंट आता है और उसको डिस्पेप्सिया आता है तो हम उस पेशेंट्स को मेडिकल ट्रीटमेंट देना चाहिए विदाउट एनी endoscopy. और हम देखते हैं यदि पेशेंट को परसिस्टेंट डिस्पेप्टिक सिम्टम्स, जो अभी हमने बात की, जैसे पेट भारी रहना, डकार आना, कच्चा मन रहना, बदहजमी, ये यदि सिम्टम्स पेशेंट्स को बने रहते हैं तो फिर हम पेशेंट्स को एक endoscopy का ट्रायल दे सकते हैं कि कोई पेशेंट को कोई गंभीर बीमारी तो नहीं है। ये हो गया डिस्पेप्सिया का, जो कि मेनली ज्यादातर पेशेंट्स डिस्पेप्सिया के कारण ही endoscopy कराते हैं। अब हम बात करते हैं कि कुछ पेशेंट्स होते हैं जिनमें डेफिनेटली endoscopy की नीड रहती है, जिसको हम बोलते हैं अलार्मिंग सिम्टम्स, जिसमें सबसे पहला आता है यदि पेशेंट्स को खून की उल्टी आई या फिर काला लेटरिन हुआ, तो इसको बोलते हैं अलार्मिंग सिम्टम है, डेफिनेटली आपको पहला इन्वेस्टिगेशन endoscopy ही करनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट, कुछ पेशेंट्स बोलते हैं सर मेरे को खाना एकदम अटकता है, पानी भी नहीं पी सकता, खासकर ओल्ड एज पेशेंट्स में, तो डेफिनेटली हमारा पहला इन्वेस्टिगेशन बनता है endoscopy, जो कि मुंह के रास्ते कैमरा डाल के हमको देखना चाहिए। ऐसे में पेशेंट्स का कैंसर का डर रहता है या फिर कुछ आंत की चाल के डिसऑर्डर होते हैं, तो डेफिनेटली endoscopy करना चाहिए। तीसरा जो काफ़ी मतलब कारण है जिसमें हम endoscopy एडवाइस करते हैं, कुछ पेशेंट्स को खाना खाते समय दर्द होता है जिसको बोलते हैं ओडाइनोफेजिया, तो डेफिनेटली वहाँ पर endoscopy करनी चाहिए। तो ये तो है जो पेशेंट्स हमारे पास सिम्टम्स लेके आते हैं। और जो इंडिकेशंस होती हैं जहां पर हम endoscopy कर सकते हैं, जैसे कि लीवर सिरोसिस के पेशेंट है, पेट में पानी आ गया या लीवर सिरोसिस और भी किसी कारण से है, वहां पर डेफिनेटली हमको endoscopy करनी चाहिए। लीवर सिरोसिस के पेशेंट्स की गले की नसें फूल जाती हैं जिससे उनको खून की उल्टी आने का डर रहता है, तो ये एक चौथा कारण है जहां पर हम endoscopy एडवाइस करते हैं। अब कुछ जो रेयर कारण होते हैं, जैसे कि हम कुछ कुछ पेशेंट्स में सस्पेक्ट करते हैं कि गेहूं की एलर्जी है, पेशेंट बार बार लेटरिन जाता है, तो उसको बोलते हैं क्रोनिक डायरिया, मतलब बार बार लेटरिन जाना एक महीने से ज्यादा की समस्या है, तो उसको बोलते हैं क्रोनिक डायरिया। उसके इवेल्युएशन में endoscopy बनती है। एक फिर जो बहुत ही कॉमन कारण है वो रहता है कि कुछ कुछ पेशेंट्स में अनीमिया का कारण ढूंढने के लिए हम endoscopy करते हैं, अनीमिया का कारण नहीं मिलता है। तो ये मोटे मोटे जो कारण है जहां पर हमें पेशेंट्स की endoscopy करनी चाहिए। अब endoscopy करने के लिए आपको क्या क्या मतलब प्रिकॉशंस और क्या क्या प्री रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो ऐसा है कि यूजुअली पेशेंट्स आठ घंटे खाली पेट चाहिए। सुबह जो मॉर्निंग में आके दस बजे हम endoscopy कर सकते हैं खाली पेट आठ घंटे का, और कोई ऐसी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है जो endoscopy के लिए। सिंपल एक endoscopy खाली पेट से हो जाता है। Hardly it takes five to ten minutes to complete the procedure of endoscopy. And endoscopy बेहोश करके भी कर सकते हैं, बिना बेहोश करके भी कर सकते हैं। कुछ कुछ पेशेंट्स इसमें बड़े ही घबराए रहते हैं कि सर कोई रोग एक बंदे से दूसरे में तो नहीं फैल जाएगा, ऐसा इसमें बिल्कुल नहीं करते, पूरा प्रिकॉशनरी मेजर्स हम लेते हैं। बिल्कुल भी endoscopy में ऐसा नहीं है कि एक बंदे से दूसरे बंदे में रोग फैलने का डर रहता है। Endoscopy से रिलेटेड आपकी जो भी क्वेश्चंस हैं, क्यूरीज हैं, वो हमारे फेसबुक लाइव प्रो उस पर भी आप डाल सकते हैं, वह हमारे Positron Hospital के गूगल प्रोफाइल में जाके वहाँ पर भी आप अपने क्वेश्चंस रख सकते हैं। मैं डॉक्टर भूपेंद्र सिंह यादव, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट व लीवर स्पेशलिस्ट, आपके क्वेश्चंस लगभग आंसर करने की कोशिश करेंगे। दूसरा, आप हमें Positron Hospital में रोज़ सुबह दस से लेकर छः बजे तक ओ पी डी में मिल सकते हैं।